सब्सकर अबंच्राइब आप स्वागत एक नगले नहीं ने कि तहासे अपलीकेशन घृण कर लिजे और इस तरह से कर लिजे फिर आपको अपने स्क्रीन पे सब दिखाई देगा नुश्कर दोस्तों मैं हूँ रोज जैस्वाल आप देख रहे हो टेकनिकल आर्जम दोस्तों आज मैं आपको बताने वाला हूँ आपकी बैटरी दिखाई दे कितना पर्सेंट चार्ज है या आप अपने मोबाल की स्क्रीन पर सबस्क्रीन लॉक राइट होने के बाद भी आपके इसक्रीन पर और बैज ओं रहे है इसके लिए आपको यह आप डाउनलूड कर ले ना है जिसका नाम मैं इसका रेटिंग चीलिंगे है और इसका नाम है terrified blending आफ तो सीधे क्या करना है तो बता देता हूं किस तरह से से कर सकते हैं जिसे का मोबाइल अगर बन करते हो अगर आप कोनाम लिख के रखना चाहते हो अपना नाम लिखना चाहते ए श्क्रीन पे तो आपका नाम दिखाई देगा अगर उस नाम का अलग-लग चेंज करना चाहते हो कर सकते यह दो lifts वंगया मैपकाuri करता हूं को और open करने के बाद दिखाता हूँ किस तरह से आपको permission देना है चलिए हमारा application open करता हूँ यहाँ पर accept पर ok कर देना आपको चलिए हमने accept पर एक बार click करता हूँ चलिए हमने click कर दिया फिर यहाँ पर allow कर देना है आपको तो मैं यहां पे क्या करता हूँ allow कर देता हूँ allow करने एक बाद इस सीध है आ जाएगा आपके application वाला option में जहां से आपको permission देना है कि आप यूज कर सके इस तरह permission मैंने दे दिया फिर से एक बार allow मांग रहा है तो चलिए हम notification के लिए तो यहां पे एक बार और आपको permission देना पड़ेगा चलिए यहां से भी हम notification वाला पे भी allow कर दिये ठीक है यहां से दो जगे से हमने permission दे दिया इस तरह आपको भी दे देना है चलिए आगे की setting आपको बताता हूँ application डाउनलोड कर लेते हो तो से हम आपके मूबा में इस तरह का interface आपको flow होना सुर्ण हो जाएगा तो दोस्तो जैसे आपको इस तरह 開वस चालो हो जाता है तो आपको क्या करना सबसे उपर दिया है देख रहे है दोस्तों सर्वाइस में किया किया यह सब option दिया है इस सारे service जैसे दिया है दोस्तों आपको ऐसे same ही रहने देना है कुछ भी इसमें चेंजिंग नहीं करना है चलिए दूसरा दोस्तों दे दिया है वाच वाच फेश कस्टमाइज तो दोस्तों चलिए दूसरा ओप्षन पर हम क्लिक करते हैं तो आपके दूसरे ओप्षन पर क्लिक करके अंदर आ जाना है तो यहां पर दिया इसका साइज आप जो आपकी मोबाइल के स्क्रीन पर मतलब जो घड़ी दिखाई देगा वाच उस आपके घड़ी का कलर में जरते हैं उस परकार से दोस्तों आप अपने घड़ी का कलर रख सकते हैं त यहां पर दूसरा आ certificates करना चाहते हैं और दूसर आ यहां पे color आप अपने हिसाब से सेट कर सकते हो तो चलिए हम इसमें green रखें ग्रीन रहने देते ठीक है यह तीसरा आता है दोस्तो मिनट यानि कि माल लेजिए एक बच के 35 मिनट हो रहा है अगर उसका मिनट का color आप चेंज करना चाहते हैं तो यहां से आप उस मिनट का color अप आपके screen पर show करेगा दोस्तों यहां पर नीचे दिया है इस पर आपको permission दे देना है फिर आपके mobile में चालो हो जाएगा फिर बेक आजाते बेक आजाने के बाद दोस्तों आपको ऊपर दिया है एक call वाला और watch का दोस्तों यहां पर इस सब घड़ी दिया हुआ है इस तरह स आप अपने mobile की screen में set कर सकते हैं पहला है दूसरा नीचे आपको यह सब पेड़ है यह सब में आपको पैसा भरना पड़ेगा पर यह वाला घड़ी है फिलाल दो फ्री है तो चलिए मैं इस पर क्लिक कर देता हूं क्लिक करने के बाद नीचे दे रहा है शेप का option आप इस से पर क्लिक कर देना है तो यह आपकी screen पर घड़ी set हो गया और आपकी screen तो अगर आप अपने नाम लिखना चाहते इसमें तो नाम भी आप कस्टमाइज कर सकते हैं नीचे नीचे आजाने क्पाद यहां पर दिया digital size अगर digital size आप कम बेस करना चाहते तो अपनी साब से आप digital size set कर सकते हैं दूसरा दिया है यह आपको horse color यानिक उसका color आपको बताया था उस तरह से आप अपने घंटे का और साथ में आपको ऐसा जो भी आप अपना नाम लिखते हो तो आपकी स्क्रीन पे यह नाम दिखाई देगा दोस्तो इस तरह से आप अपना नाम लिख सकते हो और यहां पर text का color दिया है आप जो color चाहें वो color आप set कर सकते हो फिलाल मैं पीला कर देता हूँ दोस्तो अब मैं आपको दिखाता हूँ अपने screen पे दोस्तो आप मेरे screen पे देख रहे हैं किस तरह से color दिखाई दे रहा है किस तरह से set हो गया है तो दोस्तो सेम आपके mobile पे ऐसे ही शो करेगा तो आप application डाउलोड कर लिजे और इस तरह से setting कर लिजे फिर आपको अपने screen पे सब दिखाई देगा